हेलो गाइस वैलकाम बैक नो माई यूटूब चैनल पंजाबी माइंड आइडिया तो गाइस आज की ये वीडियो जो हमने बनाई है यह सिर्फ आम लोगों के लिए नहीं है बलके इसमें प्लंब्रों का भी बहुत ज़्यादा फैदा होगा जो प्लंब्रिंग का काम करने व कि जानकारी मिल सकते हैं तो फ्रेंड्स हमने एक टेली एसी पीवीची की पॉनेंच की और एक सोकट लिया है और सबसे पहले हम इस सोकट को फिमेल सोकट बनाएंगे एक चोटा सामने टुकडा लिया है एक इंची का जिसका डाया पॉना इंची है इसको सॉल्वेंट के कर लेंगे इसकी सोकट की पाइप की सोकट के लेवल तक क्योंकि यह पाइप थोड़ा सा बढ़ा है तो फ्रेंड सॉकट में पाइप काट लेने के बाद हम इसमें जो है यह ग्रेंटर के साथ इसमें कोर्बिट लगा गए इसमें होल करेंगे और होल यह करना इस सेड़ से नी करना है इसका गाया में बड़ा करना है यह जिदर प्लाओ दर से नीकर आमने दूसरी साइड से करना है कर दो तो अधिर फ्रेंड्स को अधिर विट लेंगे त्रेडिंग टेप यह बीस पी आधा है और इस से हम दूसरी साइड पे जिदर पाइप नहीं लगाया है उससे टेप डाल के इसमें चूडी बनाएंगे अगर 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 जैसे यह टेप बहार आजाए इसको रिटरन वापस खोल लेंगे तो फ्रेंड्स टैप हमने खोल लिया देखिए इसमें थ्रेड बन चुकी है अब हम क्या करेंगे एक सेंड पेपर लेंगे और इसका सरफेस थोड़ा साफ कर देंगे सरफेस साफ होने के बाद यह कुछ ऐसा दिखेगा उसके बाद हम इसकी टेस्टिंग करते हैं कि यह अपने थ्रेड बनाई यह लगती कि निए इसके लिए मैं एक जी आई का निपन लेंगे लोहे का उसमें लगा के देखेंगे यह लग गई है इसमें आप टैफलोन टेप लगा के कहीं भी कर सकते हैं यह प्लेन शॉकट यह उल्ली 10 रपे की है लेकिन अगर आप इमेल शॉकट लेने जाएंगे तो यह आपको 50 रपे की पड़ेगी और यह थोड़ी सी मेहनत करने के कि में फ्रेट बनने के बाद हमारे 40 रव बना सकते हैं और इस हूम एट का यह बल्यविट होगा तische कि ситу भी हम हुआ है